हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज हम अपने KVS library यानी कि ऑल और इंडिया library की जो नेक्स्ट क्लास है उसे देखेंगे। आज का जो टॉपिक है यानी कि हमारी सेकंड यूनिट चल रही है और सेकंड यूनिट का आज लास्ट टॉपिक है। देखिए चलते ही चलते हमने टॉपिक बाय टॉपिक में हमने दो यूनिट ख़त्म कर लिए। अगर आज की हम क्लास कर लें तो आज का है library में आपने एक नाम सुना होगा जो बहुत ही खास है, resource sharing, resource sharing and library network. भाई रिसोर्स शेयरिंग का कॉन्सेप्ट बहुत ही पुराना है और अभी से चला हुआ नहीं आ रहा है। पहली बात तो ये है कि आपको इन दो मतलबों का पता होना चाहिए, यानी कि दो वर्डों का मतलब पता होना चाहिए, resource sharing and library network. भाई देखिए, आप किसी भी चीज़ को शेयर कब करते हैं? जब सामने वाले को उसकी ज़रूरत हो। तो ऐसे ही library में एक library लोन का नाम होगा, वो library लोन रिसोर्स शेयरिंग का ही पार्ट है। जैसे कि आप हो, आप KVS की तैयारी कर रहे हो तो KVS मान लेते हैं, KVS के केंद्रीय विद्यालय नंबर वन, वन को दिल्ली और केंद्रीय विद्यालय नंबर दो ये वन की है और ये टू की library है, ये भी दिल्ली, दोनों आसपास के स्कूल हैं। इसको कुछ शेयर करना है तो library शेयरिंग के थ्रू यानी library लोन के थ्रू एक तरह से चीज़ों को आदान प्रदान कर जाएगा। तो ये सब चीज़ें हमें एक तरह से पढ़ना है और एक library नेटवर्क के बारे में पढ़ना है। ठीक है बच्चों, तो चलिए सबसे पहले पढ़ते हैं library शेयरिंग यानी कि रिसोर्स शेयरिंग। भाई संसाधन साझे का एक तरह, एक तरह से अगर आप हिंदी में समझोगे तो हिंदी में आप इस चीज़ को समझ नहीं पाओगे, तो थोड़ा सा इंग्लिश का कॉन्सेप्ट याद रखना रिसोर्स शेयरिंग, क्योंकि library जो है इंग्लिश में ही ज़्यादा अप्रोप्रिएट तरीके से समझ में आएगी आपकी। संसाधन साझाकरण, तो ये कहते हैं संसाधन साझाकरण। तो संसाधन साझाकरण क्या होता है? संसाधन साझाकरण का जो अर्थ है एक तरह से उपयुक्त संसाधनों का उपयोग करता, हम जैसे एक तरह से कहते हैं कि घर में हम एक चीज़ को शेयर कर लेते हैं, उसी चीज़ को कहते हैं शेयरिंग।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यानी कि अब मानते चलिए एक कॉन्सेप्ट लेके चलते हैं। ये है आपका घर, ठीक है। आपके घर में ये हैं चार कमरे, ठीक है। यहाँ पर ए फैमिली रहती है, बी फैमिली रहती है, यहाँ मतलब यहाँ पर आप रहते हो, यहाँ पर आपकी बहन रहती है, और सी में आपके मम्मी पापा रहते हैं, और डी में आपके चाचा ताऊ मतलब चाचा रहते हैं, ठीक है। ये फैमिली है। अब चाचा को ट्रिमर चाहिए, यानी कि शेविंग के लिए ट्रिमर चाहिए, तो ट्रिमर है आपके, आपके बी यानी कि आपके पास भी है और आपके पापा के पास भी है। तो उनका ये कहना है कि भाई मुझे ट्रिमर दे दो, यानी कि अपनी आपके पापा से कहा, तो उन्होंने अपने संसाधनों को शेयर करा, यानी कि इन्होंने अपने संसाधनों को शेयर करा। तो क्या ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया? तो ऐसे ही library में होता है। अब इसको हम छोड़ देते हैं, ट्रिमर की जगह हम लेके चलते हैं। ये है, हाँ, ये है ए library, यानी कि number one library, number two library, number three library, number four library. यहाँ पर जो बी library है, बी library में एक स्टूडेंट ने यानी कि पाठक ने कह दिया कि सर मुझे library एंड इंफॉर्मेशन साइंस की डिक्शनरी चाहिए। भाई बी के पास है नहीं, बी ने सी को कॉल करी, सी को कॉल करी, सी ने कहा कि मेरे पास भी नहीं है, पर हाँ डी या ए के पास हो सकती है। तो डी सी ने, इसने बी ने इधर करा, डी ने इधर करा, दोनों ने पता करके ये पता चला कि डी के पास है library की, तो वो उसने पार्ट शेयर कर लिया, शेयर कर लिया और शेयर करते करते एक तरह से उसकी मदद हो गई। भाई हम librarian हैं, librarian की कोई कैटेगरी नहीं है, वो क्लर्क भी है, टीचर भी है और एडमिन भी है, एक तरह से मालिक भी है। भाई आप कोई टीचर है, टीचर को क्या है, तीन घंटे पढ़ाना, चार घंटे पढ़ाना है, ये सब चीज़ें आएंगी। और जो एक librarian है, librarian का मतलब क्या है, पूरे आपके यानी कि आपकी सात बजे से ड्यूटी शुरू हुई और तीन बजे तक या दो बजे तक वो पूरे टाइम काम करता रहेगा। वो क्लर्क के तौर पर भी काम करेगा, क्लर्क के तौर पर कैसे काम करेगा, जितनी भी सारी चीज़ें आएंगी वो क्लर्क के तौर पर काम करा। भाई फिर आया क्या, टीचर के तौर पे भी काम करेगा, बच्चों को टीच भी करेगा, बच्चों को गाइड भी करेगा, तो उसकी कोई कैटेगरी नहीं होती। इसलिए library में जैसे आप हो, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी, आपने कहा कि सर मुझे इस चीज़ की ज़रूरत है, तो मैं, हो सकता है मेरे पास हो तो मैं शेयर करूँगा। तो इसलिए librarian का मतलब ये होता है, चाहे आप librarian को जानते हो चाहे नहीं जानते हो, librarian का मतलब ये है कि हमें एक साथ जुड़कर चलना है। आप मेरे साथ जुड़कर चलिए, भाई हम यूनिटी में चलेंगे तभी तो हमें पता चलेगा कि हाँ हमारे साथ कितने भाई बहन जो librarian हैं।
भाई आईएलए ने कार्ड प्रोवाइड कर दिया, library की मेंबरशिप दे दी आईएलए ने, ठीक है। आईएलए ने आईएलए की मेंबरशिप किस किस ने ले रखी है, कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि आईएलए की मेंबरशिप किस किस ने ले रखी है। अब तो शायद पंद्रह सौ रुपये का रजिस्ट्रेशन है वो जो मेंबरशिप का है, एक बार चेक कर लेना। वैसे आईएलए का पंद्रह सौ के समथिंग समथिंग है। तो जो मेंबरशिप है उसका मतलब क्या है कि वो कार्ड तक नहीं। आज कोई भी librarian भाई मेरा या बहन अपने काम को शुरू करता है या फिर अपनी library खोलता है तो वो अपने जितने भी मेंबर हैं उनके साथ जुड़कर ये कहे कि मेरे इस librarian का या library से आप जुड़िए या अपने स्टूडेंट को भेजिए, तो वो सहयोग करना हमारा कर्तव्य है। तभी तो हम एक तरह से librarian के जोड़े बन, मतलब एक तरह से librarian के मेंबर बनेंगे। भाई librarian हमारा एक परिवार है, जितने भी भाई बहन librarian में तो वो परिवार है, और परिवार होंगे तभी तो हम शेयरिंग के कॉन्सेप्ट में आएंगे। भाई आप मान लीजिए ए की बी से लड़ाई, बी की सी से लड़ाई, सी की डी से लड़ाई, अगर चारों की लड़ाई है तो क्या रिसोर्स शेयरिंग का कॉन्सेप्ट बन पाएगा? library लोन का कॉन्सेप्ट बन पाएगा? नहीं बन पाएगा। इसलिए मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, मैं librarian हूँ, ठीक है, आप मेरे साथ जुड़िए, मुझे सब्सक्राइब करिए, मेरी वीडियो को अपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और ये कहिए कि हमारा भाई एक librarian पढ़ा रहा है, या कोई भी आपका जो भाई पढ़ा रहा है उसे ये कहिए कि हाँ हमारा भाई जो है ये पढ़ा रहा है, हमारी बहन पढ़ा रही है। तो जब आप इस तरह से मोटिवेट होके अपने librarian भाइयों को, बहनों को और हमें सपोर्ट करोगे या सपोर्ट में रहेंगे हम, तो हमारी यूनिटी क्या होगी। भाई आज कोई भी librarian को कुछ भी कह देता है कि आप तो सर ऐसे ही रहते हो, और जब हमारी यूनिटी बढ़ेगी तो हम एक के दो के दो के चार, चार के पाँच, छः के, हमारी यूनिटी एक टाइम पे इस तरह की हो जाएगी, कोई भी एक librarian को कुछ भी कहेगा तो हम दस खड़े होंगे उसके पीछे। तो इस तरह की जो तब कॉन्सेप्ट क्या आएगा, फिर आपका जो बी वाला भाई है या डी वाला भाई है, डी वाले भाई को ज़रूरत पड़ी कि, कि मुझे परेशान कर रहे हैं यहाँ पे, और या फिर मुझे इस तरह चीज़ की ज़रूरत है, तो वो शेयरिंग करके आपके पास ला देगा, यानी कि कह देगा चल भाई मेरे पास से ले ले। जैसे कह देते ना कि आज लंच नहीं लाया, चल भाई मेरे साथ खा लियो, चल भाई आज कैंटीन चल ले। तो ये कॉन्सेप्ट है library शेयरिंग का, ठीक है। अब आती है इसके अंदर की बात जो आपको समझ, यानी कि लिखने के तौर पर हम समझेंगे। भाई ये कॉन्सेप्ट आपने समझ लिया, यही आपको library शेयरिंग में खासकर इम्पोर्टेंट है और इसी से रिलेटेड है नेटवर्क सारे, ठीक है। चलिए सबसे पहला आता है library शेयर में library लोन का, library L O N loan, ठीक है। ये सबसे इम्पोर्टेंट उदाहरण है। अब जैसे किसी को चाहिए library शेयर में, किसी के पास कंप्यूटर नहीं है तो शेयरिंग करके उसे कंप्यूटर की ज़रूरत पड़ रही है। कह दे, उसने कहा कहा कि मुझे कुछ दिन के लिए सर की library ए से कहा कि मुझे कुछ दिन के लिए अपना कंप्यूटर चाहिए आपका शेयरिंग के तौर पर, तो आप उसको उसकी मदद करेंगे। कुछ को प्रिंटर की ज़रूरत है, तो मतलब ये है library शेयरिंग का कॉन्सेप्ट। आवश्यक क्यों है भाई, आवश्यक क्यों है, इसका कॉन्सेप्ट अब आ जाता है। आवश्यक क्यों है? आवश्यक होती है संख्या के कमी होने के कारण। कम संख्या में संसाधन के होने के कारण। भाई कम संख्या में संसाधन है, आज भी library को बजटिंग में दिक्कत का सामना करना पड़ता है और library में बजटिंग का दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो जो न्यूज़पेपर आते हैं और जो ऐसी उल्टी सीधी चीज़, मतलब जैसे फ़ोटो कॉपी है, फ़ोटो कॉपी है या फिर पेनल्टी है, जिसे हम पेनल्टी के तौर पे कहते हैं, बुक किसी ने इशू नहीं कराई या फिर कि, किसी ने जमा नहीं करी, उसे पेनल्टी लगाते हैं ड्यू डेट से बढ़कर। तो ये सब चीज़ें थोड़े बहुत थोड़े बहुत थोड़े बहुत करके अपना library अपना गुजारा करती है, ठीक है। तो उसी के तौर पर कम संसाधन भी होते हैं, तो वहीं से कॉन्सेप्ट आता है, यानी कम संसाधन के तौर पर जब आपका कम संसाधन होंगे तो आप किससे, आप मान लीजिए आप स्कूल में पढ़ रहे हैं, ठीक है, या कॉलेज में पढ़ रहे हैं, आप आज पेन नहीं लेके गए तो अपने साइड वाले से मांगोगे, किसी अपनी गर्लफ्रेंड से मांगोगे, बॉयफ्रेंड से मांगोगे, अपने सगे संबंधी से मांगोगे, भाई मांगोगे तो मांगोगे भाई, क्यों? क्योंकि आपके पास पेन नहीं है। तो इसलिए हमें आवश्यकता पड़ी किसकी, library के रिसोर्स शेयरिंग की। उपयोग यानी कि जो पाठक है उसके लिए ज़रूरत पड़ी, सूचना की कमी के लिए ज़रूरत पड़ी, यानी कि सूचना को पूरा करने के लिए ज़रूरत पड़ी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब आता है लाभ। इसके लाभ क्या क्या हैं? library को क्या करना है, जल्दी बताइए, बढ़ाना है, यानी कि ग्रो करने के लिए।
कर्मचारियों की सुविधा के लिए, कर्मचारी के लिए। भाई हाँ, एक चीज़ और आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है library के जब इंटरव्यू होगा कि क्या कर्मचारी भी रिसोर्स शेयरिंग का पार्ट हैं? तो हाँ, याद रखना library में कर्मचारी भी रिसोर्स शेयरिंग का पार्ट हैं, बट बट मेन librarian के तौर पर नहीं। अगर आपसे कोई कहता है कि सर या मैडम मेरे library में आज क्या नाम इंस्पेक्शन है, या फिर आज एक सेमिनार है, वेबिनार है, या कुछ भी फंक्शन है और स्टूडेंट की संख्या या पाठकों की संख्या ज़्यादा होगी, आप प्लीज़ यहाँ पर आइए और मुझ इस library को अपनी सेवा दीजिए, ये कहते हैं कि नहीं कहते? तो वहाँ पर आप गेस्ट librarian के तौर पर जाएंगे और मेन librarian जो आपका मित्र है उसके साथ पर काम करेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ को ध्यान रखना, सिर्फ और सिर्फ पोलाइट तरीके से आपको library इंटरव्यू में ये बात रखनी है। ठीक है, आवश्यकता अनुसार उसको बढ़ाएंगे, सहयोगी ग्रंथालय जो होंगे उनको बढ़ाएंगे, इसलिए काम। चलिए अब लाभ चल लेते हैं, कर्मचारियों के लिए होता है। चलिए, संसाधन सीमित होने की वजह से, या ऐसे इस तरह से लिख देते हैं, संसाधन सीमित, संसाधन सीमित जो हैं उनकी कमी पूरी करता है। ठीक है, शेयरिंग का ये मोटिव होता है। और क्या है, स्टाफिंग को अप टू डेट रखता है, सूचना को बढ़ाए रखता है, कम बजट में, कम बजट में क्या देता है, अधिक सुविधा या अधिक ज्ञान, अधिक ज्ञान स्लैश सूचना लिख लीजिए, सूचना या सुविधा, सुविधा देता है। रिसोर्स शेयरिंग का ये सारे एक तरह से मेन मेन चीज़ें मैंने आपको बता दी एक एक दो दो लाइन में। फिर आता है ऑर्गेनाइजेशन, एक तरह से ऑर्गेनाइजेशन जिसे हमने पढ़ना क्या है भाई, आपका जो ये है देखिए resource sharing and library network, तो इसमें क्या आएगा, ऑर्गेनाइजेशन यानी संचालन, एक तरह से ये पढ़ना है आपको। और उसमें क्या है, आज का जो कॉन्सेप्ट है वो है क्या, resource sharing and library network. चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब पढ़ते हैं क्या, जो देखिए हमारा था library नेटवर्क। चलिए library नेटवर्क, ये वर्ड नेटवर्किंग, ठीक है। इस तरह से आपको समझ लेना है कि आपके पास यानी कि ये आपका शहर है, यहाँ पर बैठा है ए librarian, यहाँ पर बैठा है बी librarian, यहाँ पर बैठा है सी librarian, यहाँ पर बैठा है डी librarian, ठीक है, ये इस तरह बैठे हैं। अब ये जो पाठक है यहाँ पर बैठा है, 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 मतलब पाठक इस तरह से बैठे हुए हैं, ठीक है, इस शहर में। अब ए ये जो पाठक है वो इस library को एक्सेस करता है, पर इस library के पास उसको पूरा करने के लिए किताब नहीं है, यानी कि उसके ज्ञान को पूरा करने के लिए किताब नहीं है। अब जो शेयरिंग वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा, शेयरिंग वाले कॉन्सेप्ट में इन सारी लाइब्रेरियों ने ये डिसाइड किया कि अपनी बुक हम एक जगह पर स्टोर करके नेटवर्क के तौर पर रख लेंगे। इसने भी सारी इस जगह स्टोर कर दी, इसने भी सारी स्टोर कर दी, इसने भी सारी स्टोर कर दी, इसने भी सारी स्टोर कर दी। अब नंबर वन पाठक को, नंबर टू पाठक को, नंबर थ्री पाठक को, नंबर फोर पाठक को, यानी इन चार पाठक को एक ही बुक चाहिए एक ही टाइम पर, तो कहाँ देख सकता है, इस नेटवर्क पर, यानी कि library नेटवर्क जो है उस पर यहाँ पर वो बुक देख सकता है। और उसे वो बुक कौन सी चाहिए, मान लीजिए five laws of library science चाहिए, डीडीसी की डिक्शनरी चाहिए, इन सब चीज़ों को एक्सेस करने के लिए वो यहाँ पर गए, चारों के चारों उन्होंने एक ही टाइम पर एक ही बुक को पढ़ लिया। नहीं तो क्या होता, ये पाठक यहाँ पर जाता और इसके पास बुक थी, या फिर सी के पास बुक थी, वो इनसे शेयर करता और शेयर करके यहाँ पर आती, यहाँ पर आके वो कहता कि सर मेरे पाठक को भी ज़रूरत है, अब मुझे दो।
मुझ ये बी वाला कहता मेरे पाठक को भी ज़रूरत है, मुझे भी दो। तो यहाँ पर क्या होता, परेशानी होती और पाठकों को पूरा समय नहीं मिल पाता अपनी ज्ञान को प्राप्त करने के लिए। तो ये कॉन्सेप्ट है library शेयरिंग यानी नेटवर्किंग का। चलिए अब आगे चलते हैं, इसको थोड़ा सा लिख कर समझते हैं। भाई library कॉन्सेप्ट क्यों आया? सबसे पहले आता है आई सी टी, यानी कि आई सी टी का जब जन्म हुआ और जन्म होने के बाद जब प्रौद्योगिकी पूरी तरह से डेवलप हो गई, तब संचार का सबके पास पहुंच गया, चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक माध्यम सबके पास पहुंच गया, तब आया क्या, library नेटवर्क को, library को नेटवर्किंग से जोड़ा गया। और library नेटवर्क में लिंकेज वाली जो प्रक्रिया है वो इम्पोर्टेंट है, यानी कि library नेटवर्क व्यक्ति या संगठनों का समूह है जो कुछ निर्देश लक्ष्यों को पूरा करता है और उसके लिए प्रणाली प्रस्तुत या जोड़े होता है, जिसे संबंध यानी लिंक एज के संचालन तंत्र से कहा जाता है। इसलिए नेटवर्क को मौजूदा संसाधन के रूप में सुविधा स्पष्ट की जाती है। यानी कि लिख भी लेते हैं हम थोड़ा सा, आईसीटी में ऊपर ही लिख देता हूँ आईसीटी, ठीक है, आईटीसी लिख गया, आईटीसी की चॉकलेट खा, खा रहे थे तो हम आईसीटी आईटीसी ही याद था हमें। चलिए, तो ये क्या है, ग्रंथालय नेटवर्क व्यक्तियों या संगठनों का समूह है। कुछ निर्देश लक्ष्य को पूरा करने के लिए एक प्रणाली बनाने हेतु परस्पर जुड़े होते हैं। संबंध यानी कि लिंक एज, ये आज पेन में क्या हो रहा है, दिक्कत कर रहा है पेन। चलिए, लिंकेज में एक संचार तंत्र होना चाहिए। इसके लिए कोई नेटवर्क मौजूद है जो सदस्यों के बीच संचार की सुविधा स्पष्ट रूप से देते हैं। तो यही सब चीज़ें अभी बताई बताई मैंने ए बी सी डी वाला उदाहरण लेके, वही सब चीज़ें ये है नेटवर्किंग में। ठीक है, अब आता है नेटवर्किंग के उद्देश्य। अगर आपसे पूछे एक शब्द में कि नेटवर्किंग के उद्देश्य क्या है, library नेटवर्क के उद्देश्य क्या है, तो नेटवर्किंग के उद्देश्य है सबको जोड़े रखता है। सबसे पहला काम आसान कर देता है, समय बचाता है, यानी कि समय की बचत, धन की बचत, एक ही समय पर सभी जगह संसाधन का उपयोग। और क्या होंगे जल्दी बताइए। संसाधनों का अधिकतम यूज, अधिकतम उपयोग करा जा सकता है। ठीक है, तो ये होंगे आपके नेटवर्क, सॉरी नेटवर्क के उद्देश्य। ठीक है, अब आप नेटवर्क के उद्देश्य पता चल गया आपको, library नेटवर्क का पता चल गया और library शेयरिंग का पता चल गया। तो ये दोनों कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, यानी कि दिनचर्या के सम, समान प्रार्थना को समान। और अब आता है भारतीय ग्रंथालय नेटवर्क के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इसी में आपका लैन मैन और वैन है। लैन मैन और वैन तो भाई आपको बाद में भी जब हम कंप्यूटर पढ़ेंगे तब भी पढ़ेंगे। चलिए, भारत में ग्रंथालय नेटवर्क, पहले लैन मैन और W A N WAN. Question हर हालत में मिलेगा, चाहे कितने भी आप कोई सी भी किताब पढ़ लो, लैन मैन और वैन का टॉपिक मिलेगा ही मिलेगा, क्वेश्चन भी मिलेगा। एक क्वेश्चन तो पूछ ही लिएगा फुल फॉर्म के तौर पर। तो लैन का वो क्या होता है, लोकल एरिया नेटवर्क, यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क। मैन का क्या है, मल्टी एरिया नेटवर्क, यानी कि यहाँ पर मल्टीप्लेक्स वाले लोग रहते हैं, यहाँ पर लोकल लोग रहते हैं, हम जैसे लोकल लोग, यहाँ पर भाई मल्टीप्लेक्स वाले लोग रहते हैं। और यहाँ पर वाइल्ड एरिया नेटवर्क, यानी कि वाइल्ड बड़े लोग रहते हैं, बड़े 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 बड़ी बातें, बड़े बड़े शहर में छोटी छोटी बातें नहीं होती, बड़े बड़े शहर में बड़ी बड़ी बातें हो रही हैं यहाँ। तो यानी कि ये क्वेश्चन आपको हर हालत में मिलेगा, चाहे तो आप लिख के ले लीजिए, इसका फुल फॉर्म पूछी जाती है। अब आता है भारतीय ग्रंथालय की शुरुआत कब से हुई? अस्सी के दशक से हुई, यानी कि कोलकाता में कोलकाता library नेटवर्क का नाम सुना होगा। एक आपको ध्यान रखना, कोलकाता library नेटवर्क। और कोलकाता library नेटवर्क किस पे है? मैन पर, यानी कि मैन का उदाहरण है कोलकाता library नेटवर्क। और कोलकाता library नेटवर्क जो है वही शुरुआत का कारण है। चलिए, भारत में library नेटवर्क की शुरुआत कब से हुई? कोलकाता ग्रंथालय नेटवर्क, ठीक है, ध्यान रखना। और ये किसका उदाहरण है? एम ए एन मैन का उदाहरण है। चलिए अब आता है फिर आगे कौन कौन से है।
पूरे भारत में कौन सा चल रहा है? पूरे भारत में एम ए एन मैन की स्थापना कब हुई? National imperial system for science and technology के टाइम पर हुई थी, मुख्य रूप से माना जाता है। यानी कि कोलकाता library नेटवर्क 1988 की स्थापना के साथ शुरू हुई थी। फिर आता है आपका डिलनेट 1992। चलिए इसे लिख भी देता हूँ मैं। चलिए पहला क्या है? कैलीबेट 1988। फिर आपका आता है डिल नेट 1992। फिर कौन सा आएगा जल्दी बताइए? अहमदाबाद। और पहले दिल्ली ग्रंथालय नेटवर्क के नाम क्या था, नाम से जाना जाता है, यानी कि पहले क्या था? डिलनेट दिल्ली library नेटवर्क के नाम से जाना जाता है। अहमदाबाद library नेटवर्क, फिर आता है अहमदाबाद। अब आगे नेटवर्क की जरूरत नहीं है, अब मैं सीधे नाम लिख रहा हूँ कहाँ कहाँ के चीज़ें आज, यानी कि नेट लिख देता हूँ जिससे बच्चे कंफ्यूजन हो। 1993 मद्रास, मद्रास नेट 1993, फिर बॉम्बे, ये बताइए बॉम्बे है मुंबई है? चलिए इसे बता दीजिए, कोई हिस्ट्री का भी पढ़ रहा होगा बच्चा। मैसूर, मैसूर का है 1994। और बेंगलोर, बेंग बेंगलुरु है या बेंगलोर है 95। ठीक है, अब आता है आपका एन आई एस निस सेट 1994 है। फिर इफ्लनेट, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, इंफॉर्मेशन library नेटवर्क, इसका पूछा गया क्या है कि ये कहाँ पर है, और यही एक यूनिवर्सिटी सेट और यानी कि जितनी भी डिसर्टेशन है सारी को संग्रह करके रखता है, और इसका जो नेटवर्क है कहाँ पर है जल्दी बताइए भाई, अभी भी समझ में नहीं आया। गुजरात, यानी कि गुजरात में, और यूजीसी का सबसे बड़ा नेटवर्क इसी के पास है, यानी कि इफ्लानेट के पास है। ये क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखना। हम भारत में इफ्लानेट और डिलनेट नेटवर्क के बारे में अधिकार जो चीज़ें हैं वो याद रखना। जो इफ्लानेट है वो सारी चीज़ें जितनी आपकी डिसर्टेशन है, आप अगर बड़े लेवल पर या कहीं भी चले जाएं, इफ्लानेट के पास सारी इंफॉर्मेशन है नेटवर्किंग के तौर पर। और इफ्लानेट क्या करता है, सी जो करंट सीरीज़ है, माध्यमिक है, थीसिस है, पुस्तक है, वो सारा को रिकॉर्ड रखता है। यानी कि इस ये है सभी का बाप एक तरह से। हमारे library में या इंडिया में जितनी भी किताबें हैं, थीसिस हैं, उनके जो रिकॉर्ड्स हैं वो इसके पास हैं, यानी कि library इंफॉर्मेशन library नेटवर्क, यानी कि गुजरात में जो है, ठीक है। और इसमें कुछ है नहीं खास। डिल नेट आपने पढ़ ही लिया हमारा 1988 में, ये आगे फिर आपको ब्रीफ में समझाने के तौर पर है। इसका फोटो खींच लीजिए और इसके बारे में क्वेश्चन आपको ये मिलेगा, ये क्वेश्चन मिलेगा, ये क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल सकता है। और, और तो कोई खास नहीं, और एक एक क्वेश्चन मिलेगा, मतलब इस पेज पे जो फोटो खींच लीजिए, तीन क्वेश्चन आपको देखने में मिल सकते हैं। इफ्लानेट गुजरात में है, यूजीसी का है, थीसिस है, सारी बुक्स मिलती हैं, ये रिकॉर्ड के तौर पर नेटवर्क है। फिर आता है Kolkata library network 1988, Ahmedabad library network, ये सारे आपको पढ़ने हैं, यानी कि अभी नेटवर्क का चैप्टर हमारा है तो उसमें हम सारे पढ़ेंगे बच्चों, ठीक है बच्चों। ये जो चैप्टर था उसमें यही दोनों चीज़ थी और आपको समझ में आ गया। किसी को नहीं समझ में आया भाई, कोई बच्चा अभी भी ये कहता है कि मुझे समझ में नहीं आया, तो फिर मैं और कहानी बना के समझूंगा, क्योंकि अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो भाई क्या फ़ायदा ऐसे ही पढ़ाई का, ठीक है। तो समझ में आएगा तभी तो आप मेरे से जुड़ोगे। आपका library भाई, जो मैं आपका library जो दोस्त है, भाई है, कुछ भी कह लीजिए आप, ठीक है, वो आपके साथ जुड़ रहा है, आप मेरे सपोर्ट में खड़े हैं। सपोर्ट में कैसे खड़े हैं? आप मुझे सब्सक्राइब करके सपोर्ट में खड़े हैं, और सब्सक्राइब करके सपोर्ट में खड़े आपका ये मानना है कि हमारा एक जो भाई है या हमारा जो दोस्त है वो library के बारे में पढ़ा रहा है, यूट्यूब पे पढ़ा रहा है और हमें भी उस चीज़ समझ में आ रहा है, तो आप मेरे सपोर्ट में तो खड़े होंगे। सपोर्ट में तो क्यों? क्योंकि हम एक परिवार हैं। librarian का मतलब ही एक परिवार है, और परिवार है तभी तो आप मुझे सब्सक्राइब करके इस चैनल को मोटिवेट कर रहे हो, इस चैनल को आगे बढ़ा रहे हो, या आपका चैनल है तभी तो आप आगे बढ़ा रहे हो। तो ये सब चीज़ें हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। आपको कोई चीज़ समझ में ना आए कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, बिंदास कमेंट करिए, थ्योरी पढ़िए, क्वेश्चन करिए और अपना सिलेक्शन लीजिए, ठीक है बच्चों। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.